हेलो दोस्तों, welcome to exam time. दोस्तों, MPPSC मुख्य परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं पिछले पाँच वर्षों में, तो उस प्रकार की ये हमारी सीरीज चल रही है, जिसमें अभी हम पेपर नंबर टू के यूनिट नंबर टू के यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले पाँच वर्षों में। तो अभी हमने नए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो जो टॉपिक हमारे सिलेबस में हैं और जो हटा दिए हैं उनके क्वेश्चन यहाँ पर नहीं लिए हैं, और जो जो टॉपिक अभी ऐड हैं तो उनके क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिए हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए। इससे हमें नए सिलेबस को समझने में आसानी होगी, हमें नोट्स बनाने में आसानी होगी और पढ़ने में भी आसानी होगी, क्योंकि जैसा पूछा जाता है वैसा हमें यहाँ पर पढ़ना है। तो दोस्तों, हम यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे गए हैं। आप जानते हो कि इसमें कुछ नए टॉपिक भी ऐड किए गए हैं, जैसे कि भारतीय राजनीति में जाति, धर्म, वर्ग, नृजाति समूह और भाषा और लिंग की भूमिका, इस प्रकार के नए टॉपिक भी ऐड किए गए हैं। तो हम देखते हैं कि इस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ताकि आपको नोट्स बनाने में आसानी हो, पढ़ने में आसानी हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे three mark, five mark, eleven mark के हिसाब से अब हमें हमसे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं MPPSC मुख्य परीक्षा में। तो हम यहाँ पर पुराने क्वेश्चनों को एनालिसिस करके समझने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे और जो इनका एक्सप्लेनेशन है वो अभी यहाँ पर नहीं डिस्कस किया जाएगा। अभी सिर्फ हम यहाँ पर देख रहे हैं क्वेश्चन किस प्रकार के अभी आते हैं मुख्य परीक्षा में। तो दो हज़ार चौदह में पूछा गया था राज्य सेवाएं, राज्य सेवाएं क्या होती हैं, इसको आपको यहाँ पर डिफाइन करना था। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए में क्या प्रावधान है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और देखिए दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो MPPSC मुख्य परीक्षा के पिछले आप पाँच वर्षों के जब क्वेश्चन लगा लोगे तो उसमें से कुछ क्वेश्चन रिपीट भी हो जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट है लोक व्यय। ठीक है, तो जो अभी लोक व्यय वाला जो टॉपिक है वो अभी यहाँ से हटा दिया गया है। बाकी हमें ये भी तैयार करना है क्योंकि पॉलिटी में इस प्रकार के जो छोटे छोटे जो कीवर्ड टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं इनसे थ्री मार्कर आ सकते हैं। भारतवर्ष में सर्वप्रथम किस अधिनियम के अधीन तथा किस वर्ष में लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। तो आप पिछला जब सिलेबस देखोगे तो अभी यहाँ पर जो टॉपिक है सिर्फ इतना सा ऐड है कि अभी लोक सेवा आयोग, और पिछला आप सिलेबस देखोगे तो उसमें पूरा लोक सेवा के बारे में पढ़ना था, प्रशिक्षण संस्थाएं पढ़ना था, राज्य की लोक सेवाएं के बारे में पढ़ना था, इस प्रकार के यहाँ पर टॉपिक ऐड थे। तो अभी भी इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर पूछ सकते हैं। प्रशिक्षण कहाँ दिया जाता है, प्रशिक्षण में क्या-क्या सिखाया जाता है, ठीक है, और कहाँ कहाँ पे आई ए एस I P S का प्रशिक्षण किया जाता है। इस प्रकार के भी आपसे क्वेश्चन थ्री मार्क में पूछ सकते हैं, फाइव मार्क में पूछ सकते हैं, इलेवन मार्क में पूछ सकते हैं। और प्रशासनिक अधिकारी के क्या गुण होने चाहिए, इस प्रकार के भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और जब हम जब नेक्स्ट यूनिट के जब क्वेश्चन देखेंगे तो आपको लगेगा कि हम यहाँ पर पूरा एथिक्स पढ़ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि भारतवर्ष में नागरिक सेवाओं के लिए शीर्षस्थ प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है, उसका नाम क्या है। दो हज़ार पंद्रह का ये क्वेश्चन है। देखिए जैसे कि बता रहा था कि प्रशिक्षण संस्थाएं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं अभी भी, क्योंकि लोक सेवा आयोग उसमें दिया गया है तो लोक सेवा आयोग को पूरा ही वहाँ पर अच्छे से पढ़ना है।
लोक से लोक लेखा समिति का मुख्य कार्य क्या है? 2015 का क्वेश्चन है। चुनाव के दिन राजनीतिक दलों के लिए आदर्श आचार संहिता क्या होती है? 2016 का ये क्वेश्चन है। अब देखिए, जैसे कि आपके सिलेबस में दिया है केवल भारत निर्वाचन आयोग, तो आप भारत निर्वाचन आयोग का गठन किस प्रकार से होता है, गठन आप पढ़ोगे, उसके बाद में उसकी विशेषताएं क्या कार्य करता है, इस प्रकार से आप पढ़ोगे। तो ये तो आपको प्रीलिम्स में भी पढ़ना है। बाकी आप मेंस के लिए एक्स्ट्रा क्या पढ़ सकते हो कि कौन-कौन से राजनीतिक दलों को मान्यता देता है और राष्ट्रीय राजनीतिक दल बनने के लिए क्या-क्या शर्तें रखी गई है, वो भी आपको तैयार करना है। और इस प्रकार के एनालिटिकल क्वेश्चन भी आपको तैयार करना है कि चुनाव के दिन राजनीतिक दलों के लिए आदर्श आचार संहिता क्या होती है, ठीक है। इस प्रकार के आपको क्वेश्चन तैयार करना है। तो इस प्रकार से भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि हमें क्या करना है, जितनी भी हमारे सिलेबस में प्रत्येक जो लाइन दी गई है उसे डिफाइन कर करके यहाँ पर देखना है, वो कैसे कैसे उनसे क्वेश्चन निकल सकते हैं। इस प्रकार से हमें यहाँ पर तैयारी करना है। आप क्वेश्चन देख के और आप ये क्वेश्चन नोट कर लीजिए और इनको देखकर भी आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आ, समझ आ जाएगा कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे हमें पढ़ना है। और फिर इसके बाद में आप सिलेबस देख लीजिएगा यूनिट नंबर टू का, पेपर नंबर टू और यूनिट नंबर टू हम यहाँ पर अभी कर रहे हैं। तो इनका अभी आपको क्या करना है, ये वीडियो देखने के बाद सिलेबस भी देखना है कि क्या क्या दिया है और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। चुनाव के दिन ये वाला हमारा हो गया है। नेक्स्ट है, किन आधारों पर किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय राजनीतिक दल घोषित किया जाता है? 2016 का क्वेश्चन है। अखिल भारतीय सेवा में कितनी श्रेणियां हैं, इनके नाम लिखिए। 2017 में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के कोई दो दायित्व लिखिए या कर्तव्य लिखिए, बात एक ही होती है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की निष्पक्षता व स्वायत्तता हेतु कोई भी दो संवैधानिक रक्षा कवच लिखिए। 2017 का क्वेश्चन है। अभी हम यहाँ पर थ्री मार्क देख रहे हैं, इस प्रकार के ही क्वेश्चन आते हैं थ्री मार्क में। भारतीय निर्वाचन निर्वाचन व्यवस्था की कतिपय कमियों को निर्दिष्ट कीजिए, ठीक है। तो आपको कमियां भी यहाँ पर देखना है, भारत निर्वाचन आयोग की क्या कमियां हैं, ठीक है। इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको तैयार करना है और यही क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कर लोगे तो हो सकता है इनमें से भी कुछ क्वेश्चन रिपीट हो जाए या फिर इनकी कुछ प्रवृत्तियाँ बदल के यही क्वेश्चन आ जाए। भारत में चुनाव सुधारों के लिए गठित किन्हीं दो समितियों के नाम लिखिए। तो छः से सात समितियां हैं, तो वो आपसे थ्री मार्क में पूछी जा सकती हैं। तो आपको जितने भी चुनाव सुधार संबंधी जो समितियां बनी हैं उन्हें भी आपको तैयार करना है। देखिए, अब 2019 में इतने क्वेश्चन पूछे गए थे इस यूनिट से। प्रशासन में पार्श्व प्रवेश या लेटरल एंट्री का क्या अर्थ होता है? देखिए, अब ये जो क्वेश्चन है इस प्रकार के, जब आप पूरा जब अच्छे से पढ़ते हो सिलेबस को या सिलेबस को पढ़ते हो, फिर उसके बाद में जब टॉपिक को गहराई से जब पढ़ोगे तो आपको इस प्रकार के छोटे छोटे कीवर्ड यहाँ पर दिखाई देते हैं, तो उनको आपको थ्री मार्क के रूप में तैयार कर लेना है। देखिए, जैसे कि पार्श्व प्रवेश या लेटरल एंट्री क्या होती है, यूपीएससी में आप बिना परीक्षा दिए भी प्रशासनिक अधिकारी बन सकते हैं। इसके लिए क्या करना होता है, जैसे कि आप किसी भी निजी क्षेत्र में विशेषज्ञ हैं तो आपको ज्वाइंट सेक्रेटरी या फिर डायरेक्टर के पद पर नियुक्ति मिल सकती है। तो इस प्रकार का यहाँ पर ये क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो ये कुछ चीज़ें आपको इंटरनेट गूगल से सर्च करके भी यहाँ पर थोड़ा सा लिखना पड़ेगा। जैसे कि आप लोक सेवा आयोग का यहाँ पर टॉपिक पढ़ रहे हैं, आपके पास जो भी बुक हो, निर्माण की हो, दृष्टि की हो, तो दोस्तों मेरा कहना यह है कि आप जो भी ये टॉपिक पढ़ो MPPSC के, तो आप बुक से पढ़िए, किसी भी कोचिंग के नोट्स से ना पढ़िए। यदि आपके पास किसी के कोचिंग के नोट्स हैं, उन्हें आपने अच्छे से पढ़ा है और आप जानते हो कि और कौन कौन से टॉपिक कहाँ कहाँ से सर्च करके लिखना है, तो आप नोट्स से भी पढ़ सकते हो। बाकी मेरा मानना यह है कि आप क्या कीजिए, बुक से पढ़िए, ठीक है। तो आप जब बुक से पढ़ोगे तो उसमें क्या है, विस्तार से दिया रहता है। जब आप विस्तार से पढ़ोगे नोट्स से तो आप खुद के वैसे भी बनाओगे ही। क्वेश्चन आपने देख ही लिए हैं, आपको नोट्स बनाना है, वो नोट्स की अभी जैसे कि किस प्रकार से बनाना है उस प्रकार की हमें हमारे हमने अभी सीरीज भी स्टार्ट की है, तो वो भी आप देख सकते हो। डेली वाइज आपको मेंस के टारगेट दिए जाते हैं, तो आपको डेली वाइज तैयार करना है। और कुछ भी जैसे कि आपको कुछ भी कमियां लगे या फिर आपको नहीं आ रहा है किस प्रकार से बनाना है, तो कुछ कुछ जो मैं खुद बनाऊंगा वो भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा बता दूंगा कि इस प्रकार से आपको सिनॉप्सिस बनाना है, ठीक है। तो आप जो भी सिलेबस पढ़ो उसमें आपको कुछ भी वर्ड ऐसा लगे कि ये थ्री मार्क में पूछा जा सकता है, उसका आपको थ्री मार्क तैयार कर लेना है। तो प्रत्येक यूनिट के आपको कम से कम पच्चीस तीस पच्चीस तीस थ्री मार्कर प्रत्येक यूनिट के तैयार करके रखना है। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा संचालित होने वाली किन्हीं दो परीक्षाओं का उल्लेख करिए। सिंपल सा ये क्वेश्चन पूछा था 2019 में। मध्य प्रदेश के महालेखाकार के कार्य बताइए। 2019 में इस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। जैसे कि पिछले वीडियो में हमने 2019 के क्वेश्चन शामिल नहीं कर पाए थे, तो अभी इस वीडियो में हमने शामिल कर लिए हैं। अब देखते हैं कि फाइव मार्क में या पचास शब्दों में कैसे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए अब थोड़ा सा आपसे क्या है, थोड़ा एनालिटिकल क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछे जाते हैं, इसलिए आपको बुक से ही पढ़ना चाहिए। तो आप जब बुक से पढ़ोगे तो आपको यहाँ पर उस टॉपिक की अच्छे से यहाँ पर समझ हो जाएगी। देखिए अब यहाँ पर कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं। क्या निर्वाचन आयोग निष्पक्ष और स्वतंत्र संस्था है? 2014 का ये क्वेश्चन है। देखिए थोड़ा सा यूपीएससी लेवल टाइप का यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो जब आप ये तैयारी करोगे मेंस की, जब आप तैयारी करोगे दोस्तों, तो आपके प्रीलिम्स की ऑटोमेटिक तैयारी हो जाएगी, क्योंकि प्रीलिम्स में भी लगभग यही सब टॉपिक है। नेक्स्ट है जो सबसे आगे वही जीते, तो ये 2014 का ये क्वेश्चन है, इस प्रकार से पूछा था और इसको आपको एक्सप्लेन करना था कि ये क्या पूछा गया है और इसको आपको बताना था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को हम पैराग्राफ में ही लिखते हैं और पॉइंट वाइज में इन्हें जब लिखा जा सक, जा सकता है जब आपकी पहले से तैयारी हो और आप एनालिटिकल क्वेश्चन को आप अच्छे से डील कर पाते हो। संघ लोक सेवा आयोग की भूमिका पर प्रकाश डालिए, 2014 का क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश की प्रशिक्षण संस्थाओं का विवरण दीजिए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी अभी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप क्या करोगे, जैसे कि लोक सेवा आयोग दिया गया है तो आपको यूपीएससी के बारे में भी तैयार करना है और प्रशिक्षण संस्थाएं भी आपको तैयार करना है, क्वेश्चन आ सकते हैं। निर्वाचन सुधार हेतु मान्य किए गए कुछ प्रमुख सुझावों को अंकित कीजिए, 2015 का क्वेश्चन है। लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के कार्यों का उल्लेख कीजिए। राजनीतिक दल के क्या कार्य हैं, ये भी आपसे यहाँ पर पूछा गया है 2015 में। तो यही क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कर सकते हो या फिर इन क्वेश्चन को नोट करके रख सकते हो। जब भी आप नोट्स बनाओगे तो इन क्वेश्चन को थोड़ा सा संदर्भ में रखिएगा। भारत में महालेखा भारत में महालेखा परीक्षा की क्या भूमिका है, 2015 का क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश में महालेखाकार के क्या कार्य हैं, समझाइए, 2015 का क्वेश्चन है कि किन आधारों पर किसी राजनीतिक दल को राज, राजनीतिक दल घोषित किया जाता है, 2015 में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। नागरिक सेवाओं को प्राप्त संवैधानिक सुरक्षा उपायों उसके महत्व के संक्षेप में व्याख्या कीजिए, 2016 का एक क्वेश्चन है। तो इस प्रकार से आपसे पचास शब्द में ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। धन विधेयक, वित्त विधेयक एवं विनियोग विधेयक में अंतर स्पष्ट कीजिए, 2016 का क्वेश्चन है। जैसे कि पहले लोक व्यय प्रकार का इसमें जो महालेखाकार इस प्रकार के जो टॉपिक एट थे, तो उनसे संबंधित ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब आपसे धन विधेयक, वित्त विधेयक और विनियोग विनियोग विधेयक भी पूछे जा सकते हैं। बाकी वो किससे संबंधित है वो वाला हमारा टॉपिक, वो संबंधित है किससे दोस्तों, यूनिट नंबर वन से, जिसमें संविधान को हमें पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो देखोगे तो संविधान केवल यूनिट नंबर वन में ही है। ये तो आपको ये अदर से टॉपिक दिए गए हैं, ये आपको अलग से ही तैयार करना है। सरकारी प्रशासन में लेखा परीक्षक, लेखा परीक्षण के प्रकारों एवं उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए, 2016 का क्वेश्चन है। भारत के उत्तर पूर्व के राज्यों की समस्याओं और उनके सुरक्षा मुद्दों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। तो जैसे कि आपका जो सुरक्षा से संबंधित जो मुद्दे वाला जो टॉपिक है, तो ये इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आंतरिक और बाहर सुरक्षा के क्या मुद्दे हैं, क्या समस्याएं हैं, कैसे उन्हें मतलब कैसे उनका निपटान करोगे आप, क्या निदान है उसके सुझाव दीजिए। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। भारतीय प्रशा-, प्रशासनिक व्यवस्था में विभाजन, विभाजन प्रणाली के महत्व तथा चलन का वर्णन किए, 2016 का क्वेश्चन है। भारत में नागरिक समाज सिविल सोसाइटी की स्थिति का विश्लेषण कीजिए। देखिए सिविल सोसाइटी वाला जो अभी टॉपिक देखा जाए तो अभी ऐड किया गया है, बाकी 2016 में भी इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपको ये टॉपिक अच्छे से तैयार करना है। मध्य प्रदेश में लोक सेवाओं को प्रत्याभूत उपलब्धता की समकालीन स्थितियों की समीक्षा कीजिए, 2016 का क्वेश्चन है। प्राकलन समिति के कार्य व दायित्व लिखिए, 2017 में पूछा गया था। 2019 में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। राजनीतिक दलों को मान्यता कौन और किन आधारों पर देता है, तो ये सीधा सीधा निर्वाचन आयोग से संबंधित क्वेश्चन था। अब आपसे 11 मार्क में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जो कि 200 शब्दों में आपको डील करना है और दो पेज समथिंग आपको यहाँ पर दो पेज दिए जाएंगे। तो देखिए, अखिल भारतीय सेवाएं क्या होती हैं, नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन की प्रक्रिया बताते हुए इसका महत्व बताइए। तो इस प्रकार से देखिए, इसमें आपको तीन क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, दिख रहे होंगे कि अखिल भारतीय सेवाएं क्या है। तो ये आपको थ्री मार्क में भी तैयार करना है। तो आपको लोक सेवा आयोग दिया गया है, बाकी आपको पूरी अखिल भारतीय सेवाएं जितनी प्रकार की है, तीन प्रकार की ही, वो आपको पढ़ना है। और कैसे उनका सृजन किया जाता है, कौन करता है, राज्य सभा, जो राज्यसभा है उसमें सबसे पहले प्रस्ताव लाया जाता है, ठीक है, फिर लोकसभा में प्रस्ताव को लिए ले जाया जाता है, फिर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद फिर नई अखिल भारतीय सेवाएं बनाई जा सकती है। और इनका महत्व क्या है, यानी ये क्यों उपयोगी है और इन्हें क्यों बनाया जाता है अखिल भारतीय सेवाओं को। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस की प्रमुख विशेषताएं लिखिए, 2015 का क्वेश्चन है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की शक्तियों का वर्णन कीजिए, 2015 का क्वेश्चन है। संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख कीजिए, ठीक है, तो कार्य संघ लोक सेवा आयोग के क्या कार्य हैं ये आपको तैयार करना है। आयोग के सदस्यों की स्वतंत्रता की सुरक्षा हेतु कौन कौन से संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं, 2015 में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। भारत में चुनाव सुधारों की आवश्यकता, उपाय और चुनौतियों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। सिंपल सा आपको ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल डेफिनेटली तैयार करके रखना है। भारत में चुनाव सुधारों की आवश्यकता क्यों है, उपाय क्या है और चुनौतियों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपसे अभी भी नए मेंस में भी पूछा जा सक, जा सकता है।
राज्य में उच्च स्तरीय लोक सेवकों के प्रशिक्षण प्रणाली की विवेचना कीजिए तथा इस क्षेत्र में सुधार के लिए संक्षिप्त सुझाव लिखिए। 2017 में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। भारत में संसदीय लोकतंत्र में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। और नेक्स्ट है लास्ट वाला क्वेश्चन, लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है और लोक सेवा को शासन व्यवस्था में सुधार द्वारा बेहतर बनाया जा सकता है कैसे। तो सिंपल सा आपसे यहाँ पर सुझाव पूछे जा रहे हैं जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पर तैयार करना है। जितने भी आपके आयोग दिए गए हैं दोस्तों, तो आयोग में आपको यही तैयार करना है कि उनका गठन कब हुआ, यानी कब इस्टेब्लिश हुआ, और उसके बाद में उनके कार्य क्या हैं और उनकी कुछ कुछ चुनौतियां हैं वो आपको तैयार करना है, और भी उसमें कुछ विशेष बातें हैं वो आपको तैयार कर लेना है। जब आप कोई सी भी जब इस टॉपिक की आप बुक पढ़ोगे तो आपको वहाँ पर ढेर सारे डायमेंशन दिखाई देंगे। तो ये इन क्वेश्चनों को आप एक बार संदर्भ में रखिएगा तो आपको सिंपल सा समझ में आ जाएगा क्या क्या हमें यहाँ पर तैयार करना है, ठीक है। तो सुरक्षा के मुद्दे में भी आपको आंतरिक और बाहर सुरक्षा के मुद्दे यहाँ पर तैयार करना है, क्या चुनौतियाँ हैं, कैसे उनसे निपटा जा सकता है, सुझाव इस प्रकार से आपको तैयार करना है, ठीक है दोस्तों। तो हमने यहाँ पर ये क्वेश्चन देख लिए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे यूनिट नंबर थ्री के कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें हमारा है तिहत्तरवा चौहत्तरवा संविधान संशोधन, जवाबदेही, लोकतंत्र और संगठन और मीडिया। तो इनसे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और कैसे इन टॉपिक को तैयार करना है, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।